नमस्कार दोस्तों, वीडियो में हम कवर करने वाले हैं jssc cgl 2015 के जनरल साइंस में क्या सवाल पूछे गए थे। कुछ सवालों को हमने यहाँ पे लिया है और यहाँ पे हम चर्चा करेंगे कौन सी बुक आपको यूज करनी चाहिए और वो बुक आपके लिए काफी रामबाण साबित होने वाली है, काफी सस्ती भी है और कोई भी यहाँ पे मैं प्रमोशन नहीं कर रहा हूँ। यहाँ पे क्या सवाल है देख लीजिए। पहला सवाल ये है, जैसे कि आपको पता है कि जनरल साइंस जो है वो utpad sipahi में भी पूछा जाएगा, जेई में भी पूछा जाएगा, सीजीएल सब इंस्पेक्टर वगैरह की जब वैकेंसी आएगी तो उसमें भी पूछी जाएगी, तो सबके लिए काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। जिस तरह से झारखंड जीके से आपको प्यार हो गया है मेरी वीडियोस को देखकर, उसी तरह से आपको जनरल साइंस में भी प्यार हो जाएगा, बहुत आसान लगेगा आपको, ठीक है। तो टेंशन नहीं लेना है। और आपको पता है कि पीडीएफ में प्रोवाइड करा रहा हूँ, इंग्लिश हिंदी दोनों में मैं पढ़ा रहा हूँ, तो वो भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है लैंग्वेज की, ठीक है। और कैसे मैं पढ़ा रहा हूँ, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दिया है सारा डिटेल, ठीक है, कैसे कैसे मैं पढ़ा रहा हूँ जाके देख लीजिए, और मुझसे यदि जुड़ना है तो जुड़ जाइए। अब देखिए, सबसे पहला सवाल आप स्क्रीन के ऊपर ये देख पा रहे हैं। क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन देखे तो डर लग जाएगा, मगर बहुत ही सिंपल सा सवाल है। पूछा है, a body A of mass m1 and a body B of mass m2 have velocities v1 and v2 respectively. They have equal kinetic energy. What will be the relationship between their momentum P1 and P2? इसको हिंदी में यदि हम लोग पढ़ें तो क्या होगा, एक बॉडी है, मतलब कि एक वस्तु है, ठीक है, जिसकी मास, वस्तु का नाम क्या है, तो हम लोग यहाँ पे चलिए बना ही लेते हैं। एक बॉडी ए है और एक बॉडी क्या है, बी है। इसकी मास क्या दी है, m1 दी है, इसकी मास जो है वो m2 दी है। मास का मतलब द्रव्यमान होता है, आपको पता है। चलिए अब यहाँ पे क्या बोला है, अब बोला इसकी वेलोसिटी जो है वो v1 है, इसकी वेलोसिटी v2 है। वेलोसिटी को वेग बोलते हैं। चलिए अब देखिए, दोनों की काइनेटिक एनर्जी इक्वल हो रही है। काइनेटिक एनर्जी का मतलब गतिज ऊर्जा जो है वो इक्वल बताया गया है, मतलब इसका जो kinetic energy K E one equal to K E two, ये दिया हुआ है, क्वेश्चन में ही दिया हुआ है, ठीक है। अब पूछ रहा है कि बताइए कि P1 और P2 में क्या रिलेशन होगा। P1 और P2, P1 और P2 क्या है, इसको हम लोग बोलते हैं मोमेंटम। क्या बोलते हैं, मोमेंटम। इंग्लिश में, हिंदी में बोलते हैं संवेग, ठीक है, momentum, M O M E N T M T U M, और हिंदी में बोलते हैं संवेग। अब मोमेंटम आपको याद होगा कि मोमेंटम का मतलब होता है P equal to होता है एम बी, मतलब मास इंटू वेलोसिटी, मतलब द्रव्यमान इंटू वेग, ठीक है। तो इसको हम लोग यदि गुना कर देंगे तो क्या हो जाएगा, संवेग निकल जाएगा। ये M P equal to M B होता है, ये आपको पता है, ठीक है। अब देखिए, हमें ये पता है, मगर इसका अभी यूज बिल्कुल अभी नहीं करेंगे। देखिए आगे क्या करेंगे हम लोग, हमें क्या निकालना है, तो हमें निकालना P1 और P2, मतलब इसका जो P1 होगा, ठीक है, इनिशियल जो मोमेंटम होगा, इनिशियल जो संवेग होगा, मतलब क्या हो जाएगा, m1 into we one होगा, क्योंकि इसका मास m1 है, इसका मास m we one है, तो m1 we one होगा। उसी तरह से ये हो जाएगा m2 v2। Clear हो गया इतना। अब देखिए क्या करेंगे हम लोग, हम लोग एक फॉर्मूला जानते हैं, kinetic energy equal to P square by two M, ठीक है, ये फॉर्मूला आपको याद रखना है। अब बोलोगे सर कैसे आया फॉर्मूला, थोड़ा बता दीजिए, मैं बता देता हूँ चलिए, मगर याद रखिए क्योंकि आपको यदि एग्जाम क्रैक करना है तो टाइम भी बचाना है, ये भी आपको ध्यान रखना है। तो मैं यहाँ पे टाइम बचाने वाली चीज़ पे ही चलूंगा, ठीक है। चलिए अब देखिए ये कैसा आया फॉर्मूला, ये हम लोग चलिए देख लेते हैं एक बार पहले, ठीक है। काइनेटिक एनर्जी इक्वल टू क्या होता है, इसको पहले भूल जाइए अभी थोड़ा देर के लिए, ठीक। काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला क्या होता है, half into M V square होता है, हमें पता है। Kinetic energy equal to half, गतिज ऊर्जा equal to half into mass, mass का मतलब द्रव्यमान और वी का मतलब वेग का स्क्वायर, इतना हमें पता है। अब हमें करना क्या है, यहाँ पे, यहाँ पे आपको जो है एम वी स्क्वायर दिया है, एम से मल्टीप्लाई करिए और एम से डिवाइड करिए। ये हमने क्यों किया, एक फॉर्मूला निकालने के लिए, ठीक है। ये हम लोग कर ही सकते हैं क्योंकि ये दोनों कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है। तो इतना तो हम कर ही सकते हैं कि एम से गुना कर दिए और एम से डिवाइड कर दिए, भाग कर दिए, ठीक है। अब देखिए क्या होगा, ये ये हो जाएगा एम और एम, एम स्क्वायर, ठीक है, और वी स्क्वायर पहले से था, और ये नीचे जो एम है वो बच गया, नीचे जो एम है वो बच गया। अब क्या हो जाएगा, ये देखिए हाफ, यहाँ पे एम भी का होल स्क्वायर होगा, इसको लिख सकते हैं एम वी का होल स्क्वायर, क्योंकि एम स्क्वायर we square मतलब एम भी का होल स्क्वायर लिख सकते हैं उसको, ठीक है। चलिए, और नीचे में क्या लिखेंगे, एम बचा हुआ है। आगे हम लोग क्या लिख सकते हैं इसको, देखिए इसको हम लिख सकते हैं हाफ एम वी का मतलब क्या बताया था हमने, पी, मोमेंटम का फॉर्मूला क्या होता है, एम वी होता है। चलिए तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, पी, और पी का स्क्वायर होगा क्योंकि एम वी के जगह में पी पुट करिए तो पी स्क्वायर बाई एम। इसका मतलब फॉर्मूला क्या निकल गया काइनेटिक एनर्जी का, काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला निकल गया पी स्क्वायर इंटू वन, यहाँ पे क्या इंटू वन, तो P square by two M निकल गया फॉर्मूला। I hope आप समझ पाए होंगे। स्क्रीनशॉट ले लीजिए और यहाँ पे इसको उतार लीजिएगा। देखिए इसको इस वीडियो का पीडीएफ नहीं मिलेगा, बाकी सबका पीडीएफ आपको मिलेगा, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे काइनेटिक एनर्जी का formula P square by two M हमने निकाल लिया, कैसे निकाला था ये फॉर्मूला भी याद रखिएगा, ये भी हो सकता है एग्जाम में पूछ दे कि which one relation is true, ठीक है, ऐसा भी दे सकता है। चलिए अब देखिए हमें करना क्या है, K equal to P square by two M करना है। अब हमें के ई वन निकालना पहले, क्या निकालना है, K E one, initial kinetic energy, ठीक है, क्योंकि दोनों इक्वल है, देख लीजिए, ठीक है। तो के ई वन का वैल्यू आप यदि निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, तो ये हो जाएगा P two P square by two M, क्या हो जाएगा P square by two M. तो पी वन स्क्वायर कर देते हैं इसको, पी वन लिख लेते हैं और यहाँ पे टू एम को एम वन लिख लेते हैं क्योंकि मास एम वन है और हम लोग मान के चल रहे हैं कि इनिशियल जो मोमेंटम था वो क्या था, पी वन था, हमने पहले ही बता दिया है, तो हमने पी वन ले लिया इसके जगह में, ठीक है। तो ये के ई वन हो गया। उसी तरह से हम लोग के ई टू निकाल लेंगे और ये हो जाएगा P two square by two M two उसी तरह से। अब हमें पता है कि हमने जो क्वेश्चन है उसी में दे दिया था कि initial kinetic energy final kinetic energy के बराबर होता है, बराबर है, यहाँ पे होता नहीं है, मतलब है बराबर। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये इक्वेशन वन है, ये टू है, तो लेफ्ट यदि बराबर है तो राइट भी बराबर होगी। इसका मतलब इसको आप लिख सकते हैं कि P one square by two M one equal to P two square by two M two.
इतना समझ गया? अब देखिए यहाँ पे क्या करेंगे हम लोग, यहाँ पे आराम से हम लोग दोनों साइड से नीचे नीचे टू टू काट दिए, ठीक है। अब इसको आगे हम लोग क्या लिख सकते हैं, ध्यान से देखिएगा, इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, इसको एक स्टेप हम लोग यदि लिखे पी वन स्क्वायर, ठीक है, एक स्टेप लिख ही देता हूँ, नहीं तो बहुत लोग कमजोर बच्चे यदि होंगे तो उनको थोड़ा समझ में नहीं आएगा, ठीक है। तो मैं चाहता हूँ कि बच्चे कमजोर से कमजोर बच्चे भी इसको कवर कर पाए, ठीक है, इसलिए मैं आपको यहाँ पे इतनी मेहनत करके पढ़ा रहा हूँ। तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए ताकि मेरा मनोबल जो है बना रहे, ठीक है। आपको पता काफ़ी मेहनत करके आपके लिए मैं फ्री में काफ़ी कम ये में सारी चीज़ें कर रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि काफ़ी गरीब बच्चे मुझे कॉल करते हैं। अब देखिए यहाँ पे P one by P two square, हमने क्या किया कि इसको, इस पी टू को इधर लेके आ गया, ठीक है, तो पी वन स्क्वायर था पहले और ये पी टू स्क्वायर इधर आ गया, कर दिया। उसके बाद एम वन को उधर लेके गए तो M one by M two हो गया, ठीक है। अब आगे हम लोग करेंगे तो क्या हो जाएगा, देखिए ये हो जाएगा P one by P two और ये स्क्वायरिंग है ना, तो ये स्क्वायरिंग हो जाएगी इस तरह से, P one by P two दोनों में स्क्वायर है तो whole square by M one by M two हो गया। आगे हम लोग करेंगे तो क्या हो जाएगा, इसके आगे हम लोग कर देते हैं यहाँ पे, तो ये हो जाएगी P one by P two और ये हो जाएगी इक्वल टू, ये स्क्वायर है इस तरफ गया तो क्या हो जाएगा, रूट हो जाएगा। रूट में आंसर आपका नहीं दिया है, ठीक है, कोई बात नहीं। और एक जो है इंतजाम है यहाँ पे, रूट का मतलब हाफ ही होता है, क्या होता है, हाफ। किसी का पावर में यदि हाफ है इसका मतलब वो रूट है, तो इसका मतलब P1 by P two equal to M one by M two का हाफ होगा आंसर। तो यहाँ पे आंसर देख लीजिए कौन सा है, तो यहाँ पे ध्यान से देखिएगा आंसर को, ठीक है, गलती हल्की सी भी गलती आपको बर्बाद कर सकती है, ठीक। तो यहाँ पे P1 by P two M one by M two पर, पर हाफ, ऑप्शन डी जो है आपको दिख रहा है, तो option D is the right answer. Screenshot ले लीजिए और यहाँ पे छाप लीजिएगा, ठीक है। मैंने फिर बता दिया कि आज की पीडीएफ आपको नहीं मिलेगी। चलिए आगे हम लोग कवर करेंगे। अगला जो प्रश्न है वो क्या है, अच्छा क्वेश्चन नंबर 54 करेंगे पहले। Which of the following gases will be liberated when sodium bicarbonate is added to the acetic acid. देखिए अब यहाँ पे क्या पूछा है कि ऐसी कौन सी गैस है जो निकलती है, ठीक है, क्या निकल, कैसे निकलती है जब सोडियम बाइकार्बोनेट, फॉर्मूला क्या होता है NaHCO3। Sodium bicarbonate को और क्या नाम से जाना जाता है यदि आपको पता है तो कमेंट में डालिएगा, ठीक है, मैं आंसर बता दूंगा, ठीक है, जिसका सही आंसर होगा उसको पिन कर दूंगा मैं। देखिए NaHCO3, NaHCO3 हो गया सोडियम बाइकार्बोनेट, ठीक है। और क्या बोल रहा है यहाँ पे ध्यान से पढ़िए, is added to acetic acid, acetic acid, acetic acid का मतलब C S three C double O H, C double O H, ये होती है एसिटिक एसिड की फॉर्मूला। तो ये है सोडियम बाइकार्बोनेट और ये है एसिटिक एसिड, दोनों को ऐड करेंगे तो यहाँ पे पूछा है कि कौन सी गैस निकलेगी। क्वेश्चन भी बहुत ही शातिर दिमाग वाले ने बनाया है, ठीक है। यहाँ पे बोल दिया है गैस निकलेगी। देखिए आप यदि इन दोनों को यदि आप ये करेंगे, कैलकुलेशन करेंगे, ठीक है, तो यहाँ पे मैं बता दूं, ठीक है, C H three C double O N A तो बनेगा ही, ठीक है, C H three C double O ये एन ए के साथ ऐड हो जाएगा और C H three C double O N N A sodium acetate जो है यहाँ पे बना लेगा।
साथ ही साथ यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा CO2 भी देख, देखने को मिल जाएगा और H2O भी देखने को मिलेगा, ठीक है। जो करेक्ट वाला है ये आप देख पा रहे हैं स्क्रीन के ऊपर, तो ये तो बनेगी। तो यहाँ पे हमने देखा कि CO2 भी बन रही है, H2O भी बन रही है, ऑप्शन में तो दोनों है। क्या होगा आंसर? आपके पास यहाँ पे जो बनाने वाले ने ये आपके लिए एक तरह से छोड़ दिया, जीवन दान आपको दे दिया था इसमें, इस क्वेश्चन में, कि आपको ऑप्शन ई वाला ऑप्शन नहीं दिया था कि बोथ ए एंड सी, वहां पे जैसे ही होती आप गड़बड़ कर जाते, क्योंकि क्वेश्चन क्या पूछा है देखिए ध्यान से, यहाँ पे बोला which of the following gases, gas के बारे में पूछा है, तो यहाँ पे जो पानी है, वाटर है, वो गैस नहीं है, वो लिक्विड है, यहाँ पे लिक्विड फॉर्म में रहेगी, और ये जो CO2 है वो गैस के फॉर्म में रहेगी, इसलिए यहाँ पे सही आंसर CO2 होगा, ऑप्शन सी। आप, आप I hope समझ गए होंगे। तो बारीकी से आपको समझना है। और चलिए आगे हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 55 की ओर। क्वेश्चन नंबर 55 क्या है देखिए, यहाँ पे कुछ रटने वाले प्रश्न थे जिसको हमने नहीं लिया आज, ठीक है। देखिए क्वेश्चन नंबर 55 क्या है कि where does most of the digestion of food fat occur in the human body. अब ह्यूमन बॉडी में देखिए ये सवाल पूछा गया है कि कहाँ पे जो है फैट डाइजेशन होती है। फैट डाइजेशन बहुत जगह पे होती है, मैक्सिमम जो है यहाँ पे पूछ रहा है कि मोस्ट ऑफ द डाइजेशन, मतलब सबसे ज्यादा जो फैट की डाइजेशन होती है वो कहाँ पे होती है, तो इंटेस्टाइन में होती है, आंत में होती है, ठीक है, याद रखिएगा। तो ऑप्शन सी यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। यदि प्रोटीन पूछा जाए तो प्रोटीन की डाइजेशन जो होती है वो स्टमक में होती है, ठीक है, आमाशय में होती है जिसको हिंदी में कहते हैं, और इंटेस्टाइन को कहते हैं आंत, ठीक है। तो ये आप समझ गए। तो ये सब जितने भी प्रश्न आप देखेंगे ये एनसीईआरटी के प्रश्न हैं, ठीक है। एनसीईआरटी यदि आप कवर कर रहे हैं क्लास टेंथ और नाइन्थ वाला कवर हो जाएगा। और एनसीईआरटी में कौन कौन सा कवर कर रहा है करना है मैंने अपने Telegram group में दे दिया है फ्री में, आराम से उसको पढ़िए। एनसीईआरटी कहीं भी आपको पैसे लगाने की जरूरत नहीं है। यदि आपको बाजार में जो है आपको बुक मिलती है, एक बहुत सस्ती बुक आती है, ले सकते हैं, ठीक है। चलिए समझ गए। अब कई लोग जो है अलग अलग महंगी महंगी बुक पढ़ रहे होंगे, मगर वो काम नहीं आएगा, क्योंकि इससे जितने भी सवाल पूछे गए बहुत आसान और एनसीईआरटी के बेसिस पे ही पूछे गए हैं, ठीक है। बहुत आपको याद करने की कोई आवश्यकता नहीं है, ठीक है। चलिए आगे हम लोग बढ़ेंगे। अगला सवाल क्या है? अगला सवाल आप देख पा रहे हैं क्वेश्चन नंबर 46 पूछा है कि which of the following relation is not correct for power. तो हमने हमने बायोलॉजी का भी क्वेश्चन कर लिया, हमने फिजिक्स का भी कर लिया, ठीक है, और एक फिजिक्स का हम लोग कवर कर रहे हैं, केमिस्ट्री का भी हमने किया, ठीक है। अब यहाँ पे पूछा कि which of the following is not correct for answer, correct correct for power, ठीक है, पावर के लिए कौन सा रिलेशन सही नहीं है, ठीक है। चलिए पी यहाँ पे ऑप्शन ए क्या है, तो ऑप्शन ए मैं लिख देता हूं क्योंकि ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। पी इक्वल टू आई भी पूछा है, आई क्रॉस we. दूसरा बोला है यहाँ पे कि P equal to R into I square, ठीक है। यहाँ पे option C P equal to V square by R, ठीक है, और ऑप्शन डी यहाँ पे बोला गया है P equal to V by R square. तो आपको पहचानना है, ठीक है। चलिए हम लोग देख लेते हैं यहाँ पे क्या है। तो यहाँ पे P equal to I V जो है, आपको पता है कि ये सही है, पावर के लिए आपको पता है फॉर्मूला, ये बेसिक फॉर्मूला है P equal to I V, ये तो आपको पता ही होगा, ठीक है, नहीं पता है तो जान लीजिए। उसके बाद यहाँ पे आपको ये पता है कि जब P equal to I V होगी, ठीक है, यदि आप इसको ब्रेक करेंगे आगे तो V को, V का फॉर्मूला क्या होता है, I R होता है, आपको पता है पोटेंशियल का फॉर्मूला I R होता है, ठीक है, मतलब I का मतलब करंट, R का मतलब रेजिस्टेंस, ठीक है, रेजिस्टेंस को हम लोग क्या बोलते हैं, प्रतिरोध, ठीक है, और करंट को क्या बोलते हैं, विद्युत धारा, ठीक है। तो ये हो जाएगी I square, I into I, I square into R, मतलब P equal to I square R। देखिए ये वाला R into I square, इसको इधर से लिख दिया है, इसको आप यदि ऐसे लिखेंगे तो R into I square हो जाएगा P, मतलब ये वाला फॉर्मूला भी आ गया, ये वाला फॉर्मूला भी था, मतलब दो फॉर्मूला प्रूफ हो गया, मतलब ये दोनों सही है, कौन सा सही नहीं है आपको छांटना है। तीसरा वाला अब आगे हम लोग चेक करेंगे तो यहाँ पे देख लेते हैं क्या होता है। P equal to, अब हम लोग एक काम करते हैं, आई स्क्वायर है इंटू are है, ठीक है, हम इसमें क्या करेंगे, आर और आर, आर से इंटू करेंगे और आर से डिवाइड करेंगे, कर सकते हैं, कोई फर्क पड़ेगा नहीं क्योंकि इंटू और डिवाइड दोनों खत्म हो जाएगा, कर सकते हैं। अब क्या हो जाएगा देखिए, ये ये आई स्क्वायर हो गया, आर इंटू are क्या हो जाएगा, आर स्क्वायर हो गया, और बाई यहाँ पे आर हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे जो है क्या हो जाएगा, ये देखिए I R का होल स्क्वायर बाई are, ये पी की फॉर्मूला हो गई। यदि आगे हम लोग बनाएंगे इसको तो क्या बनाएंगे, देखिए ध्यान से देखिएगा इसके आगे, तो P equal to, ये P है, इक्वल टू क्या हो जाएगी, I R, ठीक है, I R का फॉर्मूला होता है V, ठीक है, हमें पता है कि V equal to I R होता है, V equal to क्या होता है, I R होता है, तो हम इसको यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, V लिख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे V और स्क्वायर है तो V का स्क्वायर बाई are, इसका मतलब P equal to V square by R, ये भी सही हो गई। तो यहाँ पे आपको ये ऑप्शन भी सही मिल रहे हैं, और जब इस तरह का option V square by R है तो V by are square तो हो ही नहीं सकता, तो ये ऑप्शन आपका गलत है, तो option D is the right answer. समझ पा रहे हैं? चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलेंगे। How can two ohm, three ohm, two, two ohm, two ohm and three ohm be arranged such that resultant resistance is four ohm, ठीक है, आप कैसे बनाएंगे इसको देखिए। चलिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे पहला जो ऑप्शन है आपके पास देख लीजिए, यहाँ पे क्या है, तो टू ओम, ठीक है, टू ओम एंड टू ओम ये पैरेलल बोल रहा है, ठीक है, और ये जो थ्री ओम है वो सीरीज में बोल रहा है, ये आपका पहला ऑप्शन है। हम लोग देख लेते हैं सब ऑप्शन को लिखते हैं। उसके बाद टू ओम, ठीक है, उसके बाद टू और थ्री, ये तीनों बोला है सीरीज में, ठीक है, ये तीनों सीरीज में। तीसरा ऑप्शन क्या है, थ्री ओम, ठीक है, उसके बाद एंड टू ओम, ये बोल रहा है पैरेलल, और टू ओम जो है वो सीरीज में बोल रहा है, वो क्या बोल रहा है, सीरीज में। और ऑप्शन डी जो है आपका होगा टू ओम, टू ओम और थ्री ओम आर पैरेलल, ठीक है। तो सबसे पहले छांटिए कि गलत कौन सा है, आपको जो आसान आसान लग रहा है, जैसे ये सीरीज वाला देख लीजिए, तो सीरीज में हम लोग क्या करते हैं, सीरीज में जो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस होता है, टोटल रेजिस्टेंस जो होता है, ठीक है, वो क्या होता है, हमें पता है कि सीरीज में हमें पूरा ऐड कर देना होता है, ठीक है। तो सीरीज में यदि आर एस निकालेंगे, आपने क्लास टेंथ में पढ़ा होगा, तो ये क्या पर होता है, R one plus R two plus R three dot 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 R N तक होता है, जितना आप रेजिस्टेंस जोड़ते जाइए, ठीक है। तो ये हो जाएगा two plus two plus three, तो क्या हो जाएगा, सात हो जाएगा। तो आंसर है क्या सात। यहाँ पे बोला कि रिजल्टेंट रेजिस्टेंस चार होना चाहिए, तो ये गलत होगा, तो ये है नहीं सही। आप इसको चेक करिएगा, ठीक है, कौन सा, ये वाला, तो ये two ohm two ohm three ohm, इसको बना के देखिए आप, one by two plus one by two, ठीक है, तो ये दो ओम दो ओम और तीन ओम पैरेलल है, ठीक है, तो तीनों को आप निकाल दीजिएगा, ठीक है, टू टू और थ्री का, तो टू टू और थ्री का एलसीएम यदि आप निकालिएगा, ठीक है, जो आ, इसको हम लोग शॉर्ट में भी निकाल सकते हैं, लेकिन बच्चे जो समझ नहीं पाएंगे उनके लिए निकाल देता हूँ मैं। तो टू वन वन इसका मतलब सिक्स हो जाता है ये, तो ये हो जाएगा थ्री और ये हो जाएगा थ्री और ये हो जाएगा टू, तो two three five plus three eight, eight by six, ये हो गया एट बाई सिक्स। मगर याद रखिएगा ये पैरेलल है, ठीक है, तो ये वन बाई आर पी लिखते हैं हम लोग इसको। जब पैरेलल में हम लोग रेजिस्टेंस निकालते हैं तो क्या निकालते हैं, तो one by R P equal to ऐसा लिखते हैं, और जब हम लोग सीरीज में निकालते हैं तो इस तरह से लिखते हैं। इसका मतलब यह है कि ये जो निकला है ये वो वन बाई आर पी निकला है, तो हमें आर पी कैसे निकालना है, इसको पलट देना है, तो लेफ्ट साइड में पलटेंगे तो ये आर पी मतलब माथा नीचे पैर ऊपर, तो नीचे कर देंगे ये आर पी ऊपर और वन नीचे, और ये ऊपर सिक्स बाई एट, तो ये आंसर तो है भी नहीं, ठीक है, ये लास्ट में कटेगा तो टू थ्री बाई फोर होगा, तो ये भी गलत है, ठीक है। इस तरह से आप करेंगे। पहला वाला ऑप्शन देखिए, तो पहला वाला ऑप्शन में क्या है, ठीक है, मैं इतना समझा रहा हूं इसलिए ताकि आपको समझ, two ohm two ohm parallel है और थ्री ओम सीरीज है, ठीक है। यहाँ पे two ohm two ohm parallel है, इसका मतलब यदि आप इसका इक्विवेलेंट निकालेंगे तो one by two plus one by two करिएगा पहले, ठीक है, one by two plus one by two, तो ये क्या हो जाएगा, हाफ प्लस हाफ वन। अब देखिए ये जो है वन बाई आर पी निकला है, धड़ाक से लड़के क्या कर देंगे कि तुरंत इसको इसके साथ प्लस कर देंगे, मगर करना नहीं है। हालांकि इस सवाल में चूंकि वन आया है इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस, तो पलट भी दीजिएगा, मतलब ये आरपी यदि आप निकालिएगा ध्यान से तो ये ऊपर और ये नीचे, तो वन बाई वन ही आएगा तो वन ही आएगा। मगर यदि वन के जगह में टू आ जाता तो आपका वैल्यू यदि आप डायरेक्टली टू प्लस थ्री करते तो फाइव आ जाता, आंसर गलत हो जाता और आंसर में जरूर एग्जामिनर ने वैसा आंसर सेट किया होता, ठीक है। तो ये जिसने भी सेट किया है बहुत बच्चा दिमाग वाले ने मतलब कि आसान कर दिया है, ठीक है, आपके लिए टफ नहीं किया। अब देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, देखिए तो हमने देखा कि ये जो आरपी है इन दोनों का जो आरपी निकला वो वन निकला और सीरीज है उसके बाद, तो हम लोग पता है कि सीरीज में हम लोग प्लस कर देते हैं डायरेक्टली, तो one plus three equal to four ohm हो गया आंसर। तो यही वाला ऑप्शन जो है option A is the right answer. I hope आप समझ गए होंगे। अब चलेंगे नेक्स्ट सवाल की ओर, और, और अगला सवाल क्या है चलिए देख लेते हैं। अगला सवाल, अगला सवाल, अगला सवाल, क्या सवाल है, what is the nature of pH of sodium carbonate. ठीक है, सोडियम क्लोराइड का यहाँ पे पीएच वैल्यू निकाला, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल। ठीक है, इसको हम लोग करते हैं। देखिए सोडियम क्लोराइड आपको पता है ये सॉल्ट है। ठीक है, अब यहाँ पे सवाल पूछा कि एसिडिक सॉल्ट है, बेसिक या न्यूट्रल है। अब कई लोगों को यहाँ पे कंफ्यूजन होने लगता है कि सॉल्ट है फिर एसिडिक कहाँ से हो गया। देखिए इसका कंसेप्ट मैं बताता हूँ। अब होता क्या है, बहुत ही बेसिक कंसेप्ट है। अब होता यह है कि सॉल्ट जो होते हैं वो तीन टाइप के होते हैं। ठीक है, तीन टाइप के, एक तो एसिडिक होते हैं, दूसरा जो होता है वो बेसिक होता है, और तीसरा जो होता है वो क्या होता है, न्यूट्रल होता है। अब ये होता क्या है भाई, कैसे बनता है ये, बहुत सिंपल सी बात है। एसिडिक सॉल्ट का मतलब है कि ऐसा सॉल्ट बना वो जिसके पीएच वैल्यू पांच से कम होती है। मैं बता देता हूँ ये सॉल्ट एसिड क्या होता है, बेस क्या होता है, न्यूट्रल क्या होता है। पीएच वैल्यू जिसको हम लोग कहते हैं पावर ऑफ हाइड्रोजन, ठीक है, हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे जब टॉपिक वाइज पढ़ेंगे। तो पीएच वैल्यू जिसकी सेवन होती है उसे कहते हैं न्यूट्रल। न्यूट्रल का मतलब कि वो बिल्कुल मतलब कि क्रियाशील है, मतलब न्यूट्रल हो गया, वो न्यूट्रल है। ठीक है, उसके बाद पीएच जिसकी सात से कम होती है, मतलब जैसे छह हो गया, पांच हो गया, चार हो गया, इसे हम कहेंगे एसिड। क्या कहेंगे, एसिड। और सात से जिसका ज्यादा हो गया, मतलब आठ नौ इस तरह से, तो उसे हम क्या कहेंगे, उसे कहेंगे बेस, जिसको हम कहते हैं क्षार। ठीक है, तो ये अम्ल हो गया, ये क्षार हो गया और ये न्यूट्रल हो गया। ठीक है, चलिए इतना हमने देख लिया। अब यहाँ पे एक चीज ध्यान से देखिएगा कि एसिडिक है, इसका मतलब इसका जो पीएच वैल्यू वो पांच से कम होगा। बनता कैसे है, बहुत सिंपल सी बात है। ठीक है, बनता कैसे है, सॉल्ट बनने का बहुत सिंपल सा तरीका, सॉल्ट बनने का तरीका यही है कि एसिड को बेस के साथ मिला दीजिए, एसिड को बेस के साथ मिला दीजिए, बन जाएगा सॉल्ट। क्या दिक्कत वाली बात है, ठीक है, यही तो है। मगर अब पूछोगे कि ये एसिडिक सॉल्ट कैसे बनेगा? यदि स्ट्रॉन्ग एसिड है, ध्यान से सुनिएगा, ये सवाल पूछा जा सकता है, हो सकता है इस बार पूछ दे। स्ट्रॉन्ग एसिड है प्लस वीक बेस है, ठीक है, वीक बेस है, वीक बेस है तो क्या बनेगा, स्ट्रॉन्ग एसिड वीक बेस। अब स्ट्रॉन्ग वाली बात है कि स्ट्रॉन्ग जो रहेगा उसी का तो चलेगा बात, ठीक है, जैसे घर में किसका बात चलता है, स्ट्रॉन्ग जो रहेगा उसी का बात चलता है, ठीक है, तो strong acid plus weak base. अब क्या होगा, strong acid plus weak base हो जाएगी। एसिड है ना, क्योंकि स्ट्रॉन्ग एसिड है, एसिड स्ट्रॉन्ग है, इसका मतलब है ये जो सॉल्ट बनेगी वो एसिडिक सॉल्ट बनेगी। कैसी सॉल्ट बनेगी, एसिडिक, एसिडिक सॉल्ट। समझ गए आप, क्योंकि यहाँ पे एसिड स्ट्रॉन्ग है इसलिए ये अपना प्रभाव इस सॉल्ट में दिखाएगा कि भाई हम एसिडिक हैं, हम अपना प्रभाव दिखाएंगे यहाँ पे। समझ गए बात। उसके बाद बेसिक सॉल्ट क्या होता है, बेसिक सॉल्ट बहुत सिंपल सी चीज है। बेसिक सॉल्ट के जगह में जस्ट इसी तरह होगा। बेसिक सॉल्ट में क्या होगा कि strong base, S T R O N G, strong का मतलब मजबूत, बेस रहेगा, और वीक जो है वो क्या रहेगा, एसिड रहेगी, ठीक है। ये दोनों यदि रिएक्ट करती है तो क्या बनेगी, सिंपल सी बात है। अब आ गया बेस स्ट्रॉन्ग, तो बेस अपना काम करेगा ना, बोलेगा कि हम स्ट्रॉन्ग हैं, तो क्या बनेगा, ये बेसिक सॉल्ट बनेगा, ठीक है। चलिए हम समझ लिए। तो ये यहां से कंसेप्ट से पूछा जाएगा कि बेसिक सॉल्ट कब बनता है, तो जब स्ट्रॉन्ग बेस रहेगा वीक एसिड रहेगा, ठीक है। अब चलिए आगे हम लोग चलेंगे कि भाई ये न्यूट्रल सॉल्ट कब बनता है। न्यूट्रल सॉल्ट तभी बनेगा जब क्या वो क्या होगा कि स्ट्रॉन्ग एसिड भी रहेगी और स्ट्रॉन्ग बेस भी रहेगा, ठीक है। दोनों पहलवान है, दोनों अपना काम दिखा रहा है, तो न्यूट्रल हो जाएगा भाई, ठीक है। बहुत सिंपल सी बात है, मतलब दो एक दंगल हो रहा है, ठीक है, दो बॉडी बिल्डर आ जाए और दोनों मजबूत वाले, ठीक है, क्या होगा, लड़ाई होगा क्या? नहीं होगा, न्यूट्रल, सब अपने अपने साइड ले लेंगे भाई, साइड हो जाओ। बस वही चीज यहाँ पे होना है कि स्ट्रॉन्ग एसिड है स्ट्रॉन्ग बेस है, क्या होगा, न्यूट्रल हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि एसिड और बेस सॉल्ट होता है, तो यहाँ पे न्यूट्रल सॉल्ट बनेगा, क्योंकि एसिड और बेस क्या बनाता है, सॉल्ट बनाता है। कैसा सॉल्ट बनाएगा, strong acid strong base neutral salt बनाएगा। I hope समझ गए होंगे। अब एग्जाम्पल हम लोग न्यूट्रल सॉल्ट का देख लेते हैं जो कि यहाँ पे पूछा गया है। NaCl एक न्यूट्रल सॉल्ट है। अब बोलोगे सर ये है कैसे, आप थोड़ा बता दीजिए, ठीक है, इसकी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। और चलिए आगे हम लोग देखते हैं कि NaCl जो है वो यहाँ पे कैसा, यहाँ पे सवाल जो यहाँ पे पूछा गया था ऑप्शन में वो क्या पूछा गया था, एसिडिक है कि बेसिक है कि न्यूट्रल है कि डिफिकल्ट टू प्रिडिक्ट है, ठीक है। चलिए अब देखिए यहाँ पे जिनको नहीं पता होगा आंसर वो कर दिए होंगे डिफिकल्ट टू प्रिडिक्ट, पता ही नहीं है भाई क्या आंसर होगा, ठीक है। चलिए कोई बात नहीं। अब देखिए अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, हमें करना है सोडियम क्लोराइड। NaCl कैसे बनता है आपको पता है, ये आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। तो NaCl बनता है ये ऐसे है कि CH3 होगी, ठीक है, और इसमें क्या होगा, इसमें NaOH होगा, ठीक है, तो NaOH, तो NaOH plus HCl क्या बनेगा, देखिए ये Na और ये Cl, NaCl बना लेगा, तो ये और ये खत्म, बचा क्या, H, H और O, मतलब H2O, ठीक है, ये बन गया H2O, मतलब सोडियम क्लोराइड और वाटर बनता है इस तरह से। सोडियम हाइड्रोक्साइड बोलते हैं इसको, और इसको बोलते हैं हाइड्रोक्लोरिक एसिड, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। तो ये दोनों जो है ये एक स्ट्रॉन्ग बेस है, ये क्या है, स्ट्रॉन्ग बेस है, ठीक है, और ये है एक स्ट्रॉन्ग एसिड। अब ये क्या होती है, स्ट्रॉन्ग क्यों है, उसको हम लोग जब डिटेल में पढ़ेंगे तब समझेंगे। तो स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस क्या बनाएगी, एक न्यूट्रल सॉल्ट बनाएगी, इसलिए ये NaCl एक न्यूट्रल सॉल्ट है। तो आपको जो है याद भी रखना पड़ेगा, यदि आप याद नहीं रखिएगा तो आप बनाते रह जाइएगा, उतना बनाने का समय नहीं आपको। याद भी रखना पड़ेगा कि कौन सा स्ट्रॉन्ग बेस है, कौन सा स्ट्रॉन्ग जो है यहाँ पे सॉल्ट कौन सा न्यूट्रल है, कौन सा एसिडिक सॉल्ट है, इस तरह से आपको याद रखना पड़ेगा। नेक्स्ट सवाल की ओर चलेंगे और आपके सवाल यहाँ पे है स्क्रीन पे। क्या पूछा है, एक एक अर्थ है जिसका मास क्या दिया है, एम दिया हुआ है, ठीक है। अब बोल रहा है इस अर्थ का मास जो है वो ट्वेंटी परसेंट बढ़ा दे रहा है, पॉसिबल नहीं है मगर मान के चलते फिजिक्स है, मानना पड़ेगा, ठीक है। अब हमें पता है कि जी होती है, प्रत्येक अर्थ की एक जी होती है, प्रत्येक प्लेनेट की एक्चुअली या सैटेलाइट हो उसकी जी होती है, ठीक है।
तो यहाँ पे जी को हम लोग बोलते हैं एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, ठीक है। किसी भी बॉडी में एक्सेलरेशन होता है, एक्सेलरेशन का मतलब होता है हमें पता है त्वरण, ठीक है। तो हमें पता है वेग में परिवर्तन की दर को त्वरण कहते हैं हिंदी में, ठीक है। तो रेट ऑफ चेंज ऑफ क्या, velocity is known as acceleration, English में बोलते हैं हम लोग। तो बहुत सिंपल सी बात है। तो अर्थ है ना, अर्थ के ऊपर किसी भी चीज को ऐसे हम लोग रखेंगे, जैसे ये है, ठीक है, और ऐसे करके इसको छोड़ देंगे तो नीचे गिर गया ना। ये क्या हुआ, ये अर्थ के ग्रेविटी के कारण इसमें वेलोसिटी में चेंज आ रहा है, आ रहा है ना, इसके वेग में परिवर्तन हुआ, इसी को हम लोग बोलते हैं जी के कारण हुआ ये एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, ठीक है। अर्थ के प्रभाव के कारण होता है, अर्थ के ग्रेविटेशन फोर्स गुरुत्व बल के कारण होता है, इसलिए इसको गुरुत्वीय त्वरण बोलते हैं। इसका वैल्यू कितना होता है, 9.8। चलिए हम लोग W1 निकालेंगे सबसे पहले। W1 का मतलब इनिशियल जो भार है, जो इनिशियल वेट है, ठीक है, वो कितना होगा। अब देखिए इनिशियल जो भार हो जाएगा वो हो जाएगा mg, ठीक है, क्योंकि इसका मास m है और हमने माना है g, तो mg आपको वैल्यू पुट नहीं करना 9.8, ये सिर्फ मैंने बताया। W2 निकालना आपको, W2 निकालेंगे तो बोला गया है यहाँ पे कि 20 परसेंट, ट्वेंटी परसेंट बोला था ना, 20% इंक्रीज हो रहा है, ठीक है, हाँ 20% इंक्रीज हो रहा है यहाँ पे। 20% यदि इंक्रीज करेंगे, ध्यान से पड़ेगा, इंक्रीज है ना, हाँ इंक्रीज है। अब देखिए यहाँ पे m है, अब जो m आएगा वो 20% इंक्रीज वाला आएगा, हम लोग डायरेक्ट सॉल्व कर देंगे यहाँ पे। हम लोग अब जो नेक्स्ट वाला आएगा वो m प्लस m का 20%, ठीक है, 20% मतलब 20 बाई हंड्रेड, ये अब जो है फाइनल वेट, फाइनल मास हो जाएगा, ठीक है। ये m हो गया और इसके बाद में लगा देंगे g, ठीक है, ये हो गया mg, ठीक है। तो वेट में mg आप जब निकालिएगा तो फाइनल जो वेट है वो ये हो गया, समझ में आ रही बात, क्योंकि इनिशियल जो मास है वो m था और हमने बढ़ा दिया कितना, तो इतना बढ़ा दिया, ये वाला, ये वाला क्या बढ़ा दिया हमने, बढ़ा दिया, तो इनिशियल से हम लोग जितना बढ़ाया उसको ऐड कर रहे हैं। कंफ्यूजन होगा, मैंने नेक्स्ट वीडियो में कवर कर दूंगा, ठीक है। मैं शॉर्ट बनाने की कोशिश कर रहा हूँ, मैं देखना चाहता हूँ कि आप में कितना यहाँ पे टैलेंट है, ठीक है। मुझे पता है कई लोगों में यहाँ पे काफ़ी टैलेंटेड लोग मेरे साथ जुड़े हुए हैं, कई लोग हैं जो सीजीएल कई बार जो है प्री निकाले हुए हैं, कई लोग हैं जो ए निकाले हुए हैं, ठीक है। तो यहाँ पे फाइव एम, अब देखिए इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा सिक्स एम बाई फाइव, ठीक है। तो ये हो गई डब्ल्यू टू, ठीक है। अब हम लोग क्या निकालेंगे, हम निकालेंगे यहाँ पे जो सवाल पूछा था कि परसेंटेज वेट चेंज कितना हो रहा है, तो वेट चेंज हम लोग जब निकालेंगे तो यहाँ पे लिखेंगे change in weight, change in weight, ठीक है। हम लोग लिखेंगे यहाँ पे चेंज इन वेट, तो क्या हो जाएगा W two minus W one, मतलब जितना चेंज हुआ बाद वाला को पहले वाले से घटा देंगे, तो जैसे ही घटाएंगे तो ये हो जाएगा six M by five minus M G, ठीक है। यहाँ पे जी छूटा हुआ था, इसको भी जी आप लिख दीजिए कि जी, ठीक है। चलिए इसको सॉल्व करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, फाइव एम जी उधर जाएगा मतलब ऊपर, ठीक है, एलसीएम लेंगे तो फाइव हो जाएगा और ये हो जाएगा six M G minus five M G, तो ये हो जाएगा six M G minus five M G मतलब एम जी बाई फाइव। तो ये हो जाएगी वेट में चेंज, मगर हमें परसेंटेज चेंज बोल रहा है, ठीक है। और परसेंटेज चेंज का फॉर्मूला क्या होता है, परसेंटेज चेंज जैसे लाभ का फॉर्मूला होता है ना, लाभ गुना एक सौ बाई हंड्रेड, मतलब profit into hundred by profit, लाभ, सॉरी लाभ का फॉर्मूला क्या होता है, प्रतिशत लाभ का लिख देता हूँ हिंदी में, क्या हो जाएगा, हिंदी में थोड़ी हैंडराइटिंग मेरी बहुत खराब है, ठीक है, लाभ इंटू हंड्रेड बाई क्रय मूल्य, ठीक है। उसी तरह से इसको इंग्लिश में लिखेंगे तो प्रॉफिट, प्रॉफिट और सीपी कॉस्ट प्राइस लिख दीजिएगा, ठीक है। तो परसेंटेज चेंज उसी तरह से हम लोग निकालते हैं कि लाभ मतलब कितना बढ़ा, लाभ मतलब क्या होता है, कितना फायदा हुआ, उसी तरह से कितना बढ़ा वही तो फायदा हुआ ना, कितना यहाँ पे बढ़ रहा है वेट, तो कितना बढ़ रहा है, चेंज इन वेट कितना हो रहा है, एम जी बाई फाइव, तो यहाँ पे लिखेंगे एम जी बाई फाइव, ठीक है। और बाई क्या करेंगे, क्रय मूल्य, क्रय मूल्य का मतलब है कि पहले कितना में खरीदे थे, जैसे हम लोग करते हैं ना उसी तरह से यहाँ पे करेंगे कि पहले इनिशियल जो वेट था वो कितना था, ठीक है, उसी से तो बढ़ा, मतलब एम जी से तो बढ़ा ही है, तो यहाँ पे लिखेंगे एम जी, ठीक है, और इंटू कर देंगे, यहाँ पे क्या कर देंगे, इंटू कर देंगे हंड्रेड, ठीक है। तो आगे हम लोग सब जब सॉल्व करेंगे इसको तो ये हो जाएगी M G by five into M G into hundred, और ये हो जाएगी एम जी एम जी खत्म, ये हो जाएगी ट्वेंटी, मतलब ये हो जाएगी ट्वेंटी परसेंट। और चूंकि ये प्लस में आई है ना, ये प्लस में आई थी इसलिए ट्वेंटी परसेंट बढ़ेगी, ट्वेंटी परसेंट क्या होगी, बढ़ेगी, इसका मतलब मास बढ़ाने से वो बढ़ता है, मतलब ट्वेंटी परसेंट यदि आप बढ़ा रहे हैं तो ट्वेंटी परसेंट यदि मास बढ़ा रहे हैं तो ट्वेंटी परसेंट आपकी वेट भी बढ़ जाएगी। तो ऐसे ही आपको टिक करने वाला यह सवाल था, मगर मैंने सॉल्व करके बताया आपको, ठीक है। तो ये बेसिक कंसेप्ट है, आ, क्योंकि वेट इक्वल टू एम होता है, सिंपल सी बात है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, तो ये जितना बढ़ाइएगा उसी एवरेज से ये बढ़ेगा, ठीक है। ये यदि स्क्वायर रहता ना तो फिर ट्वेंटी का स्क्वायर हो जाता, मतलब चार सौ गुना बढ़ जाता, ठीक है, चार सौ गुना। तो इन चीज़ों को आप ध्यान रखेंगे तो आराम से सॉल्व कर पाएंगे। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.